दोस्तों आज की हमारी इस वीडियो में हम एक और विक्टोरियन पोएट और नॉवलिस्ट को दोस्तों डिस्कस करने जा रहे हैं जिसका नाम है Thomas Hardy. दोस्तों इस वीडियो में हम Thomas Hardy की बायोग्राफी और इनके वर्क्स को दोस्तों डिस्कस करेंगे। Thomas Hardy जो हैं ये विक्टोरियन एज से दोस्तों बिलोंग करते हैं। शुरू करते हैं दोस्तों आज की हमारी वीडियो को। मैं आपको सबसे पहले इनकी बेसिक इन्फॉर्मेशन बता देता हूं। बेसिक इन्फॉर्मेशन से लेके मैं एडवांस लेवल तक की इन्फॉर्मेशन आपको Thomas Hardy के बारे में दूंगा। तो दोस्तों जुड़े रहें वीडियो के अंत तक। अंत में मैं आपको कुछ पॉइंट बताऊंगा जो आपको एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे, तो वीडियो के अंत तक दोस्तों बने रहें। शुरू करते हैं दोस्तों आज की हमारी वीडियो को। Thomas Hardy का जो जन्म हुआ था दोस्तों वो हुआ था सेकेंड जून 1840 को। इनका जन्म कब हुआ था दोस्तों? 2 जून 1840 को हुआ था। स्टीनफोर्ड डोरसेट। ये पूछा जाता है कि डोरसेट में कौन विक्टोरियन पोएट जो है बॉर्न हुए थे, तो आपको बताना है Thomas Hardy का जन्म डोरसेट में हुआ था। इसके अलावा दोस्तों इनके पेरेंट्स की बात करते हैं। Thomas Hardy के पिता का नाम जो था दोस्तों Thomas Hardy ही था। मैंने आपको पहले भी बताया है, जब पिता और बेटे का नाम अलग अलग नहीं होता, एक दोनों के नाम के पीछे दोस्तों सीनियर या जूनियर लग जाता है। जैसे इनके पिता का नाम Thomas Hardy है तो ये सीनियर हो गए और ये जो हैं दोस्तों वो जूनियर हो गए, तो इनको इस तरह से पहचाना जाता है। दोनों का नाम ही Thomas Hardy है। ये एक स्टोन मैसन थे। इसके अलावा दोस्तों इनकी मदर का नाम है जेमीमा। ये जो है दोस्तों वेल एजुकेटेड वुमेन थी। इनके ऑक्यूपेशन की बात करें, मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, ये एक विक्टोरियन पोएट एंड नॉवलिस्ट हैं। पोएट के नाम से तो ये जो दोस्तों ज़्यादा नहीं जाने जाते, ये एक नॉवलिस्ट के नाम से जाने जाते हैं। लेकिन दोस्तों क्वेश्चन एग्जाम में ये भी आता है कि Thomas Hardy ने अपना करियर जो है वो एज ए नॉवलिस्ट स्टार्ट किया था या फिर एज ए पोएट स्टार्ट किया था, तो आपको दोस्तों आंसर देना है एज ए पोएट इन्होंने अपना करियर जो है स्टार्ट किया था। स्पाउस जो है इन्होंने दोस्तों दो शादी की थी। पहली शादी इन्होंने एमा से की थी। एमा से जो शादी की थी दोस्तों इन्होंने अट्ठारह सौ चौहत्तर में की थी और 1912 में दोस्तों एमा की डेथ हो गई थी। ये अपनी वाइफ एमा से दोस्तों बहुत ज़्यादा प्यार करते थे, लेकिन इनकी डेथ जब 1912 में हो गई तो इसके दो साल बाद, इनकी डेथ के दो साल बाद इन्होंने अपनी सेक्रेटरी फ्लोरेंस से दोस्तों शादी की। ये लड़की जो है फ्लोरेंस इनकी सेक्रेटरी थी और 40 साल जूनियर थी। इनके ओनर की बात करें तो इनको 1910 में दोस्तों ऑर्डर ऑफ मेरिट दिया गया था। ये क्वेश्चन आता है एग्जाम में कि Thomas Hardy को ऑर्डर ऑफ मेरिट जो है कब दिया गया था, तो इसका आंसर है दोस्तों 1910। इनकी डेथ हुई थी दोस्तों 11 जनवरी 1928 में, जब ये 87 साल के थे डोरचेस्टर डोरसेट में ही इनकी दोस्तों डेथ हुई थी। ये तो थी इनकी बेसिक इन्फॉर्मेशन दोस्तों। अब हम इनके जीवन के बारे में एक एक चीज़ को बारीकी से जानते हुए चलेंगे कि क्या इन्होंने किया, कैसे कैसे ये फेमस होते गए। पहले इन्होंने पोएट्री लिखी या फिर नॉवेल्स लिखे, और अगर नॉवेल्स लिखे तो वो किस तरह के नॉवेल्स थे, क्या कौन सा नॉवल इनके नाम से पब्लिश हुआ, कौन सा नॉवल जो है इनके नाम से पब्लिश नहीं हुआ, ये सारी चीजें हम दोस्तों इस वीडियो में जानेंगे। सब सबसे पहले जान लेते हैं दोस्तों Thomas Hardy के पिता का नाम भी Thomas Hardy था, उनके चार बच्चे थे। तो हमारे जो राइटर हैं Thomas Hardy दोस्तों, ये सबसे बड़े इनके बेटे थे। Thomas Hardy जो थे दोस्तों इंग्लिश नॉवलिस्ट एंड पोएट के नाम से जाने जाते हैं दोस्तों। खासकर ये Victorian Novelist के नाम से दोस्तों जाने जाते हैं Thomas Hardy. Young Hardy was educated by his mother until he was eight years old. दोस्तों आठ साल की उम्र से पहले Thomas Hardy को इनकी मदर ने ही दोस्तों पढ़ाया था। जैसा कि मैंने आपको पिछली स्लाइड पे बताया कि इनकी मदर जो थी वो वेल एजुकेटेड वुमेन थी, तो आठ साल से पहले पहले Thomas Hardy को इनकी मदर ने ही दोस्तों पढ़ाया था। Thomas Hardy जो है दोस्तों लास्ट ग्रेट Victorian पोएट के नाम से जाने जाते हैं, लास्ट ग्रेट Victorian Novelist के नाम से दोस्तों जाने जाते हैं। अब इन्हें दोस्तों पढ़ने का शौक तो था ही, साथ ही साथ वायलिन का, म्यूजिक का भी दोस्तों शौक था। तो दोस्तों म्यूजिक का शौक जो इनको पढ़ा इनके पिताजी से पढ़, मिला है ना, और इनकी जो बुक पढ़ने की आदत थी वो इनको इनकी मदर से मिली। तो जो Thomas Hardy हैं इन्हें हम लास्ट ग्रेट विक्टोरियन कहते हैं। अगर क्वेश्चन एग्जाम में ये आता है कि who is known the last great Victorian poet और नॉवलिस्ट, तो आपको उसका नाम बताना है Thomas Hardy. ठीक, Thomas Hardy ने दोस्तों मिस्टर लास्ट एकेडमी के अंदर दोस्तों इन्होंने एडमिशन लिया था, जहां पे इन्होंने लैटिन लैंग्वेज को दोस्तों सीखना स्टार्ट किया था। 1856 में इन्होंने प्रैक्टिस की थी दोस्तों, किस चीज़ की, आर्किटेक्ट बनने की प्रैक्टिस की थी। किसके साथ दोस्तों, जेम्स हिक्स के साथ इन्होंने प्रैक्टिस की थी। साथ ही साथ ये दोस्तों लैटिन और ग्रीक लैंग्वेज को भी पढ़ते हुए चल रहे थे और ये ट्राई कर रहे थे अपनी पोइट्री को लिखने के लिए, मतलब ये कोशिश करते रहते थे अपनी पोइट्री को साथ साथ लिखते लिखने के लिए। अब दोस्तों ये आर्किटेक्ट की जो इन्होंने प्रैक्टिस शुरू की थी, कब की थी दोस्तों, 1856 में की थी। लेकिन इसी काम को ये आगे बढ़ाने के लिए अठारह में लंदन चले गए। लंदन जाकर दोस्तों इन्होंने इसकी प्रैक्टिस की और ज़्यादा और इस, इसमें काम भी किया। ये किसके साथ गए थे दोस्तों, आर्थर ब्लोमफील्ड के साथ ये वहां पर गए थे। इन्होंने वहां पर बहुत सारी पोएम्स लिखी, लेकिन किसी भी पोएम को ये पब्लिश नहीं करा सके। ये बिल्कुल भी किसी भी वर्क को पब्लिश नहीं करा सके। इन्होंने बहुत सारी पोएम लिखी लेकिन किसी को भी ये अच्छे से दोस्तों पब्लिश नहीं करा सके। बहुत ही स्टार्टिंग में इन्हें मतलब डिफिकल्टी फेस करनी पड़ी थी बहुत सारी चीजों को लेकर। Thomas Hardy जो है दोस्तों अठारह में इन्हें एक सिल्वर मेडल दोस्तों दिया गया। क्या दिया गया? अठारह में दोस्तों सिल्वर मेडल दिया गया था। किसके द्वारा दोस्तों? Royal Institute of British Architects के द्वारा इन्हें एक सिल्वर मेडल दिया गया। किस लिए दिया गया? इन्होंने एक एसे लिखा था दोस्तों, उस एसे के लिए इन्हें सिल्वर मेडल दिया गया था। तो एग्जाम में क्वेश्चन इस तरह से आता है कि Thomas Hardy ने एक मेडल जीता था जिसे Royal Institute of British Architect के द्वारा दिया गया था। वो किस चीज के लिए गया दिया गया था? नोवेल के लिए, पोएट्री के लिए, एसे के लिए या फिर नन ऑफ the above के लिए? तो चार ऑप्शंस होंगे, तो आपको इसका आंसर देना है दोस्तों एसे के लिए दिया गया था। कलर्ड ब्रिक्स एंड टेराकोटा इसका जो टाइटल है। मार्च 1865 में दोस्तों हार्डी ने अपना एक शॉर्ट स्टोरी को दोस्तों पब्लिश कराया था। ये इनका फर्स्ट पब्लिश्ड वर्क है हार्डी का। देखिए ये नोवेलिस्ट के नाम से ज्यादातर जाने जाते हैं और इन्होंने अपना जो हैंड ट्राई किया था, मतलब इन्होंने स्टार्टिंग जो की थी वो किससे की थी? पोएट्री लिखने से की थी। लेकिन सबसे पहला पब्लिश्ड वर्क जो है इनका एक शॉर्ट स्टोरी है जिसका नाम है how I built my house. ये इनका पहला पब्लिश्ड वर्क है। बट दोस्तों ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, एग्जाम में ये नहीं पूछा जाता, क्वेश्चन पूछे जाते हैं इनकी पोइट्री से या फिर इनके नोवेल से। फिर भी आपकी जानकारी के लिए मैंने आपको बता दिया है कि Thomas Hardy का जो पहला पब्लिश वर्क है वो शॉर्ट स्टोरी है और उसका नाम है how I built my house. अब बात करते हैं दोस्तों 1874 की। 1874 में दोस्तों 17 सितंबर 1874 को दोस्तों इन्होंने एक लड़की से शादी की जिसका नाम था दोस्तों एमा गिफोर्ड। इन्हों के साथ इन्होंने शादी की दोस्तों। इनकी शादी जो थी बहुत ही अच्छे चली। ये अपनी वाइफ एमा को बहुत ज़्यादा प्यार करते थे, लेकिन एमा की डेथ हो गई थी दोस्तों। कब? 1912 में एमा की डेथ हो गई थी। इनकी जो लास्ट विश थी ये ये थी कि इनकी जो बॉडी है वो एमा की ग्रेव के साथ ही दोस्तों दफनाई जाए। अट्ठारह में दोस्तों आप ये सोच रहे होंगे कि मैंने जो है ईयर्स का बहुत ज़्यादा गैप कर दिया है, मैंने वर्क्स के बारे में आपको डिटेल में नहीं बताया, तो उसके बारे में आप चिंता ना करें। आगे की जो स्लाइड है मैं आपको एक एक वर्क के बारे में जो एग्जाम में पूछा जा सकता है वर्क, उन सभी वर्क के बारे में आपको सीक्वेंस से बताऊंगा। तो आपको पहले मैं इनकी बायोग्राफी मतलब इनके लाइफ के इवेंट्स बता रहा हूं, फिर इनके वर्क्स के बारे में एक साथ बताऊंगा ताकि आपको चीजें जो हैं याद रहें। 1883 में दोस्तों इन्होंने अपना एक अपना विला बनाया, लेकिन ये आउटसाइड डोरचेस्टर था। इस विला को दोस्तों किस नाम से जाना जाता था? मैक्स गेट के नाम से जाना जाता था। इनकी डेथ जो है इनके विला के अंदर ही हुई थी दोस्तों। 1914 में इन्होंने अपनी सेक्रेटरी से दोस्तों जिसका नाम फ्लोरेंस था उसके साथ शादी कर ली। जानने वाली बात यह है दोस्तों ये लड़की इनसे 40 साल छोटी थी। 40 साल छोटी लड़की से 1914 में इन्होंने दोस्तों शादी कर ली।
अब बात करते हैं दोस्तों वर्क्स की। देखिए मैंने आपको बताया था इनके वर्क्स के बारे में, मैं आपको सीक्वेंस से बताऊंगा। अब यहां से मैं आपको इनके वर्क्स की डिटेल के बारे में बताने जा रहा हूं, जो एग्जाम में दोस्तों बहुत ज्यादा पूछी जाती हैं Thomas Hardy के वर्क्स के बारे में। ठीक है, तो मैं आपको एक चीज फिर से रिमाइंड करा देता हूं, Thomas Hardy as a novelist जाने जाते हैं, but he begin his career as a poet, right. तो ये चीज आपको सबसे पहले ध्यान रखनी है। देखिए दोस्तों, the poor man and the lady जो एक एक नोवेल है जो आया था दोस्तों 1867 में ये नोवेल आया था और ये नोवेल इनका कभी भी दोस्तों पब्लिश नहीं हो पाया। ये नोवेल इनका कभी भी पब्लिश नहीं हो पाया। ये Thomas Hardy के द्वारा दोस्तों लिखा गया पहला नोवेल था। ये दोस्तों लिखा था Thomas Hardy ने अठारह सौ सड़सठ में और इसको कभी भी पब्लिश नहीं करा गया। ये मेन्यू स्क्रिप्ट जो थी इनके नोवेल की लिखी हुई दोस्तों एटलीस्ट फाइव पब्लिशर्स ने दोस्तों रिजेक्ट की थी। इसलिए Thomas Hardy ने क्या सोचा कि ये कभी भी अब इस ओरिजिनल स्क्रिप्ट जो है इस नोवेल की उसे सेल करने की, बेचने की कोशिश नहीं करेंगे। तो लास्ट में दोस्तों ये कभी भी इस नोवेल को पब्लिश करा नहीं पाए। ओरिजिनल जो फॉर्म में था ये नोवेल, इन्हें सोचा था कि मैं इस ओरिजिनल फॉर्म से इसे बदल दूंगा, लेकिन ये अपना ऐसा नोवेल के साथ नहीं कर पाए, मतलब इसकी स्क्रिप्ट को अपनी लाइफ में नहीं बदल पाए। इसलिए दोस्तों ये नोवेल अब एग्जिस्ट नहीं करता है। तो इनका पहला जो अनपब्लिश्ड वर्क है वो एक नोवेल है the poor man and the lady. ये मैंने दोस्तों अनपब्लिश्ड वर्क कहा है, पब्लिश्ड वर्क नहीं कहा है। हर बात को आपको ध्यान से सुनना है। अब बात करते हैं दोस्तों इनके फर्स्ट पब्लिश्ड वर्क की। दोस्तों डेस्परेट रेमेडीज जो है इनका फर्स्ट पब्लिश्ड वर्क है, लेकिन ये एक सेकंड नोवेल है दोस्तों, लेकिन पहला ऐसा नोवेल है जो Thomas Hardy के द्वारा दोस्तों पब्लिश कराया गया था। तो यदि क्वेश्चन ऐसा आता है कि Thomas Hardy का जो फर्स्ट नोवेल है जो पब्लिश कराया गया था वो कौन सा है, तो आपको डेस्परेट रेमेडीज इसका आंसर देना है, जो आया था दोस्तों 1871 में। लेकिन एक और चीज दोस्तों जानने वाली यहां पर क्या है कि इस नोवेल को Thomas Hardy के नाम से दोस्तों पब्लिश नहीं कराया गया था। मतलब ये नोवेल जो Thomas Hardy का है और पब्लिश्ड हुआ था पहली बार, तो ये इनके नाम से पब्लिश दोस्तों नहीं हुआ था। तो यदि आपके सामने क्वेश्चन ऐसा आता है कि Thomas Hardy का फर्स्ट पब्लिश्ड जो नोवेल है वो कौन सा है, तो आपको डेस्परेट रेमेडीज इसका आंसर देना है। अभी ये बात दोस्तों अधूरी है, आगे चल के इस बात को मैं कंप्लीट करूंगा।
नेक्स्ट है दोस्तों अंडर द ग्रीनवुड ट्री। ये दोस्तों इनका एक और नोवेल है जो आया था दोस्तों 1872 में। ये Thomas Hardy का दोस्तों दूसरा नोवेल है। ये आगे जो बोल्ड में मैंने लिखा है ये इस नोवेल का दूसरा नाम है दोस्तों। Thomas Hardy का अंडर द ग्रीनवुड ट्री जो है दोस्तों ये इनका दूसरा नोवेल है। अब बात करते हैं दोस्तों a pair of blue eye. A pair of blue eyes जो है ये दोस्तों इनका एक और नोवेल है जो पब्लिश हुआ था दोस्तों 1873 में। कब पब्लिश हुआ था दोस्तों? 1873 में। अब एक चीज ध्यान से अच्छे से सुन लें, जो मैंने बात कही थी कि वो बात अभी इनकम्प्लीट है। मैंने आपको बताया था डेस्परेट रेमेडीज के बारे में कि वो नोवेल जो था फर्स्ट पब्लिश्ड वर्क है, लेकिन वो Thomas Hardy के नाम से पब्लिश नहीं हुआ था। ये नोवेल है दोस्तों a pair of blue eyes जो पब्लिश्ड हुआ था दोस्तों 1873 में, 1873 में। ये Thomas Hardy का पहला ऐसा नोवेल है जो पब्लिश हुआ था Thomas Hardy के नाम से। तो क्वेश्चन दोस्तों एग्जाम में दो तरह से आ सकता है कि Thomas Hardy के द्वारा फर्स्ट पब्लिश्ड नोवेल कौन सा है, तो आपको डेस्परेट रेमेडीज इसका दोस्तों आंसर देना है। यदि क्वेश्चन ऐसा आता है कि Thomas Hardy के द्वारा कौन सा लिखा गया ऐसा नोवेल है जो उनके अपने नाम से पब्लिश हुआ था, तो a pair of blue eyes वो नोवेल है दोस्तों जो Thomas Hardy के नाम के से पब्लिश हुआ था। I hope ये चीजें दोस्तों क्लियर हैं जो मैंने आपको बताई हैं। अब आगे चलते हैं दोस्तों far from the madding crowd. जो अभी तक Thomas Hardy नॉवेल्स लिख रहे थे, पोएट्री लिख रहे थे, उनसे उन्हें फेम नहीं मिला। Thomas Hardy को फेम जो मिला वो किससे मिला दोस्तों? Far from the madding crowd से, जो आया था इनका एक नोवेल 1874 में। इस नोवेल के बाद दोस्तों इन्हों को सक्सेस मिलती चलेगी। इनकी ये पहली मेजर लिटरेरी सक्सेस थी। तो फर्स्ट सक्सेस नोवेल जो था Thomas Hardy का वो far from the madding crowd था। रिटर्न ऑफ द नेटिव जो है इनका बहुत ही अच्छा नोवेल है। इसके करेक्टर के बारे में दोस्तों एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो करेक्टर्स को एक्सप्लेन करना इनकी बायोग्राफी के साथ बहुत ही डिफिकल्ट हो जाता है। जो वीडियो है वो बहुत लंबी हो जाएगी, इसीलिए मैं इसको सेपरेट वीडियो में दोस्तों बना दूंगा। तो आपको ये ध्यान रखना है the return of the native जो है ये Thomas Hardy के द्वारा लिखा गया एक नोवेल है, जो Thomas Hardy का कौन सा नोवेल है दोस्तों? सिक्स्थ नोवेल है। जो मेरा फेवरेट नोवेल है Thomas Hardy के द्वारा लिखा गया वो है दोस्तों the mayor of Casterbridge. इसकी स्टोरी जो है दोस्तों बहुत ही ऐसी लगती है कि सही सही में रियलिटी पे बेस्ड है। बहुत ही अच्छी स्टोरी मुझे लगी। इस वीडियो को डेफिनेटली मैं सेपरेट वीडियो में आपको बताऊंगा, लेकिन अभी आप इसके वर्क के बारे में जान लीजिए। The mayor of Casterbridge जो है दोस्तों ये Thomas Hardy के द्वारा लिखा एक नोवेल है और ये आया था दोस्तों 1886 में ये नोवेल आया था। ठीक, इसका जो नोवेल की सेटिंग है दोस्तों ये वेसेक्स नोवेल में से एक है Thomas Hardy के द्वारा लिखे गए। अगर आपको इसके मेन करेक्टर के बारे में पूछा जाए तो दोस्तों माइकल हैंचार्ड है इसका जो मेन करेक्टर है। दोस्तों ये एक शराबी इंसान है जो शराब के नशे में अपनी वाइफ सुजैन को पांच गिनीज में ओनली बेच देता है, ठीक है। और बाद में जाकर दोस्तों ये मेयर ऑफ कास्टर ब्रिज बन जाता है। यदि आप इस स्टोरी को पढ़ेंगे तो डेफिनेटली आपको मजा आएगा। तो दोस्तों मेयर ऑफ कास्टर ब्रिज जो है अठारह सौ छियासी में लिखा गया Thomas Hardy के द्वारा एक नोवेल है। द वुडलैंडर्स जो है ये भी एक नोवेल है दोस्तों, Thomas Hardy के द्वारा लिखा गया। लेकिन जानने वाली बात ये है वेसेक्स टेल्स जो है दोस्तों, वेसेक्स टेल्स जो है Thomas Hardy के द्वारा लिखा गया एक कलेक्शन है। किस चीज का? शॉर्ट स्टोरीज का कलेक्शन है जो आया था दोस्तों कब? अठारह सौ अट्ठासी में ये आया था कलेक्शन, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों Tess of the d'Urbervilles, ये Thomas Hardy के द्वारा लिखा गया बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्क है दोस्तों। इसके बारे में दोस्तों कभी-कभी एग्जाम में पूछा जाता है तो कि ए प्योर वुमेन, ये प्योर वुमेन जो है इस नोवेल के अंदर ये कौन है, प्योर एंड फेथफुल वुमेन जो अंदर इस नोवेल के है वो कौन है, तो दोस्तों ये टेस ही है। इस नोवेल को Thomas Hardy ने पब्लिश कराया था दोस्तों अट्ठारह सौ इक्यानवे में पब्लिश कराया था। अब बात करते हैं दोस्तों जूड एंड ऑब्स्क्यूर की। ये भी Thomas Hardy के द्वारा लिखा गया बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट नोवेल है जो दोस्तों लिखना स्टार्ट किया था जिसे Thomas Hardy ने दोस्तों अट्ठारह सौ चौरानवे में और इसे पब्लिश कराया था दोस्तों अट्ठारह सौ पचानवे में। ये Thomas Hardy का दोस्तों लास्ट नोवेल है। अब मैं दोस्तों आपको Thomas Hardy के बारे में कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताने जा रहा हूं जो आपके लिए जानने बहुत जरूरी हैं और एग्जाम में ये अपना एक अलग ही महत्व रखते हैं। तो मैं आपको ये चीजें जो बताऊंगा दोस्तों, इनका आप अपना स्क्रीनशॉट लेके रखें या फिर आप इन्हें नोट डाउन करते चलें। ये क्वेश्चन एग्जाम में बार-बार रिपीट होता है कि Thomas Hardy ने अपना करियर जो है वो एज ए पोएट स्टार्ट किया था या फिर एज ए नॉवलिस्ट स्टार्ट किया था। इन्होंने स्टार्टिंग में पोएट्री लिखना स्टार्ट किया था या फिर नोवेल स्टार्ट किया था। तो दोस्तों ये Thomas Hardy जो हैं वो जाने जाते हैं अपने नॉवेल्स के लिए, तो लोग जो है एज ए नॉवलिस्ट इसको लगा देते हैं, लेकिन नहीं, इसका करेक्ट आंसर जो है दोस्तों वो पोएट है। इन्होंने अपना करियर जो स्टार्ट किया था वो एज ए पोएट किया था, पहली चीज। दूसरा है दोस्तों इन्होंने एक रीजन सेट था जहां पर ये एक रीजन के नोवेल लिखते थे दोस्तों, वो कौन सा रीजन था? वेसेक्स रीजन था, ठीक है। तो क्वेश्चन इस तरह का आता है कि Thomas Hardy को जो है रीजनल नॉवलिस्ट कहा जाता है, तो वो किस रीजन के बारे में दोस्तों जाने जाते हैं? वो है दोस्तों वेसेक्स रीजन के बारे में दोस्तों लिखे जाने जाते हैं, जो इनके नॉवेल्स हैं सेट हैं वेसेक्स रीजन के लिए। ये हो गई इनकी दूसरी बात।
तीसरी बात दोस्तों, Thomas Hardy जो हैं वो जाने जाते हैं last great Victorian poet and novelist के नाम से। दोस्तों मैंने आपको पिछली वीडियो में मैथ्यू अर्नोल्ड बता पढ़ाया था, जिनको हमने कहा था ये भी एक विक्टोरियन पोएट है, लेकिन वो पोएट एंड क्रिटिक्स हैं। और ये जो हैं Thomas Hardy दोस्तों last Victorian poet and novelist हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, इनको एक ऑनर दिया गया ऑर्डर ऑफ मेरिट का, जो दिया गया था दोस्तों कब, 1910 में ये इन्हें ऑनर दिया गया था। दोस्तों इनका फर्स्ट नोवेल जो है Thomas Hardy का वो है the poor man and the lady. ये इनका फर्स्ट नोवेल है, लेकिन ये कभी भी दोस्तों पब्लिश्ड नहीं हो पाया। और इनका जो फर्स्ट पब्लिश्ड नोवेल है दोस्तों वो है डेस्परेट रेमेडीज, जो Thomas Hardy का फर्स्ट पब्लिश्ड नोवेल है, लेकिन ये इनके नाम से पब्लिश नहीं हुआ था। नेक्स्ट है दोस्तों a pair of blue eyes. A pair of blue eyes जो है दोस्तों ये Thomas Hardy का एक और नोवेल है जो पब्लिश हुआ था दोस्तों उनके अपने नाम से। तो मैंने आपको तीन चीज बताई, Thomas Hardy का एक ऐसा नोवेल जो कभी भी पब्लिश नहीं हुआ लेकिन फर्स्ट नोवेल है। दूसरा एक ऐसा नोवेल जो Thomas Hardy का फर्स्ट पब्लिश नोवेल है लेकिन जो इनके नाम से पब्लिश नहीं हुआ। तीसरा दो दोस्तों इनका फर्स्ट नोवेल है लेकिन इनके अपने नाम से under his own name published हुआ था दोस्तों, वो कौन सा नोवेल है, a pair of blue eyes. इनकी डिटेल मैं आपको पीछे ही वीडियो में दे चुका हूं दोस्तों। I hope ये सारी चीजें आपको समझ में आई हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।